तो मस्ते दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चेनल आदर्श उनलाइन में और आज हम पिरियोडिकल असेस्मेंट टेस्ट 3 के लिए सलूशन देखने वाले हैं और सबसे पहले मैं आपको क्रेशन पेपर बता दूँ और साथ साथ आपको इसका सलूशन भी मिल जाएगा 5-7 मिनिट्स के वीडियो में आपको पूरे पेपर का सलूशन दे दिया जाएगा मगर यह देखने से पहले आप प्लीज हमारी चेनल को सब्सक्राइब करें और जादा से यादा इससे शेयर करें कमेंट और लाइक करना न भूले जब भी आप इस चैनल को सब्सक करना था हमको यहाँ पर कुछ क्योंशन पूछे थे नंबर कॉम्स एग्जैकली बीट्विन 33 और 53 हाफ सेंचुरी प्लस 19 थ्री लेस दें सेंचुरी वगेरा वगेरा तो देख लीजिए इसके आंसर कुछ इस पर प्रकार है वन को ए के साथ कनेक्ट करना है टू को सी के साथ और 5 को 7 के साथ ठीक है यानि आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको बहतर ख्याल आ जागा तो नंबर कम बिट्विन 33 तो 53 उसको हम 43 के साथ जोइंट करेंगे हाफ सेंचुरी प्लस 19 इस इक्वाल तो 69 यह रहा और 3 लेस देन सेंचुरी यानि 100 में से 3 कम कर दो तो 97 10 रूपी 5 रूपी 15 रूपी उसको यह के साथ एंट 2 प्लस 2 1 एंट 3 10 तो 32 हो जाएगा उसको एफ के साथ कनेक कर देंगे let's move to the question number 2 question number 2 में fill in the blanks हमको दिये और यह fill in the blanks को हम अभी fill कर लेते हैं पहले हमको दिया 840, 841, 842 हो जाएगा 398, 399 तो 400 ले लेंगे 610, 611 तो 609 और 99, 100 और 101 249 के बाद आने वाला number है 250 तो इस प्रकार हमारे यह भी 5 question हो जाएगा और बिना वगवाए आपके 5 marks जो है वो आपके pocket में आ गए पहले में 841, 842, 400, 609, 99 और 250 तो इस प्रकार हमारा यह question number 2 जो हो complete हो गया question number 3 के लिए हमको कुछ sum दिये गए थे, पहले दो sum का weightage 2, 2 marks individually है और third question जो है उसका one mark का weightage है तो हम यह questions देख लेते हैं तो दोस्तो पहले question हमको दिया गया 503 and 385 उसको हम add करेंगे addition आपके सामने है यह रहा answer पहले सवाल का जो answer है वो 888 आ जाएगा 3 plus 5 8, 0 plus 8 8 and 5 plus 38 तो इस प्रकार आपका पहले question का answer जो है वो 888 हो जाएगा sum number 2 में 363 plus 458 आपको दिया गया था तो question number 2 भी हम देख लेते 363 plus 458 3 plus 8 11 तो यहां पर हम 1 रख देंगे और carry 1 7 plus 5 12 और 4 plus 48 तो इस प्रकार यह हमारा question number 2 हो गया 3 में भी बढ़िया sum था हमको इस प्रकार पूचा था make we have to how much do we get when we add 100 plus 200 100 plus 200 makes 300 तो यह का फ्यासानी के साथ हो जाएगा so now let's move to the question number one two and three question number one के अंदर हमको question है के a mobile company making manufacture 267 mobile on first day and 123 mobiles on second day और हमको इसका total fine करना है ठीक है के पहले दिन इसने 267 mobile जो produce किये दूसरे दिन इसने manufacture किये 123 दोनों को add करने के बाद हमको total ढूनना है इसकी method भी मैं आपको बता दूँगा तो यह इसका अंसर आप देख लीजिए प्लस 123 mobiles on second day लिखेंगे और इसका अंसर जो है वो 7 plus 3 10 1 plus 6 7 plus 2 9 and 2 plus 1 3 तो 390 टोटल यहां पर आप mobile भी लिख देंगे तो बहतर रहेगा देखो आंसर हमने दिया yes so there were total 390 mobiles in two days यह perfect आंसर है यहनि आंसर के भी आपको marks मिलेंगे सिर्फ आपको आंसर नहीं दे रहे हम हम आपको पूरा statement भी बता रहे हैं तो इस वीडियो को आप अन तक देखे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और यह वीडियो आपको कैसा लगा यह जरूर बताया अगर हमारी कोई भी गल्ती हो तो आप यह कमी हो तो आप हमें प्लीज नोटीस करें ताकि हम हमारे काम को और इंप्रू कर सके ओके तो आप आजाते हैं क्योशन नंबर टू की और क्योशन नंबर टू में हमको बुला महेश बॉर्ड अश्यूगर वर्थ रुपीज टू हंड़ें थर्टीन स्यूगर लीस ने दो सो तेरा रुपे में और टी लिया इसने थ्री डैंटी टू अब हमको इसमें भी यह द अब हमको यहाँ पर जैसे दिया गया था टू हंड्रेट एंट एंट फूगर एंट्री नाइंटी टू फर्टी और यह छिसो पांच जो है वह इसका अंसर आ गया इसको टोटल कर लिया मगर यहाँ पर आपको जो स्टेटमेंट है वह कुछ इस प्रकाल लिखना है और क्रेशन नमबर त्री में हमको पूछा है वन मक में है 50 रूपीज पर लिटर मिल्क और दो लिटर मिल्क खरीदना है हम बिल्कुल आसानी के साथ बता सकते हैं इस सम में हमको मल्टिप्लाई कर देना है एक लिटर मिल्क जो हो 50 रूपी कॉस्ट है उसका और उसको 2 लिट खरीदना थो हम क्या करेंगे सब्सक्राइब है देखिए यहाँ पर यह 50 इसको 2 से मल्डिप्लाई कर दिया और जैसे मल्डिप्लाई करेंगे हमको 100 आजाएगा अंसर लिख देंगे 100 रुपीस फोर 2 लीटर मिल्क और उसी के साथ यह 5 माक्स का जो टास्क था वो भी कम्प्लिट हो जाएगा तो चलिए अब हम देखते हैं सेक्शन A एन B यहाँ पर हमको मैचिंग करना है पहला जो 1 है उसको C से कनेक्ट करेंगे यहाँ पर आप आंसर देख लिजिए ताकि जो लाइन से उसमें आप कन्फ्यूज ना हो जाए option 1 को C के साथ 2 को E के साथ 3 को A के साथ और 4 को B के साथ और 5 को D के साथ कनेक्ट करना है अब हम इसको discuss कर लेते 1000 सेंटीमीटर इसके लिए हम ले लेंगे 10 मीटर 4 मीटर is equal to 400 सेंटीमीटर 210 यानि 2 मीटर 10 सेंटीमीटर 7000 का 70 मीटर और 9 मीटर का 900 तो इस प्रकार जो है हमारे questions जो हो complete हो जाएंगे अब यह paper complete हुआ है thank you very much